Hello दोस्तों, आज बात करेंगे इंडिया का one of the busiest railway station and one of the biggest, और सबसे बड़ी बात है ये देश की वन ऑफ the oldest स्टेशनों में से एक है जिसका नाम है हावड़ा, जो कि कोलकाता में स्थित है, हुगली नदी के किनारे हावड़ा स्टेशन। तो इसके बारे में पूरा डिटेल्स में बताएंगे वीडियो में आगे, जो कि दोस्तों अठारह सौ चौवन में स्थापित हुआ था और पहली दफ़ा ट्रेन भी चला था। तो इसके बारे में पूरी डिटेल्स हम वीडियो में बताएंगे आगे। तो चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, तो आप लोगों को कुछ नया जानने को और देखने को जरूर मिलेगा। तो चलो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों। अभी जो है दोस्तों हम आप लोगों को हावड़ा स्टेशन के बाहर से दिखा रहे हैं। आप लोगों को आगे एक ब्रिज भी दिखेगा जो कि वर्ल्ड फेमस है, जो कि नदी के ऊपर बिना पिलर में बना हुआ है। तो ये आप लोग देख सकते हैं हावड़ा स्टेशन का बाहर का हिस्सा किस तरह से है। और ये जो आप लोगों को पूरा बिल्डिंग दिख रहा है ये दोस्तों उन्नीस सौ एक साल में बना था और उन्नीस सौ पाँच में जो है इसका आम पैसेंजर के लिए यूज़ भी स्टार्ट हो चुका था। ये पूरा का पूरा बिल्डिंग उन्नीस सौ एक साल में बना था। आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है दोस्तों, लगभग लगभग एक सौ पच्चीस चौबीस साल तो हो ही गया है। तो कुछ इस तरह से बहुत सारे एंट्री गेट है हावड़ा स्टेशन में घुसने के लिए, क्योंकि स्टेशन बहुत ही बड़ा है। और आप लोगों को बिल्डिंग दिख रहा है, बिल्डिंग भी बहुत ही हैवी है, बहुत ही बड़ी है और हर दफ़ा कुछ ना कुछ construction का काम भी चलता है। और आज का दिन था दोस्तों बरसात, तो आगे वीडियो में और भी ज़्यादा डिटेल्स में बताऊंगा। तो पहली बात है कि दोस्तों हावड़ा स्टेशन में टोटल चौबीस प्लेटफॉर्म्स है, कह सकते हैं कि ट्रैक्स हैं, मगर तेईस यूज़ होता है, क्योंकि इनमें से जो सोलह नंबर का जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों वो अनयूज़ है, जिसको नाम है दोस्तों जीरो जीरो प्लेटफॉर्म, जिससे अभी कोई ट्रेन नहीं आता जाता है। हालांकि उस पर फ्रेट ट्रेन आता है, लेकिन कोई मेल एक्सप्रेस या पैसेंजर ट्रेन कुछ भी नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों उसी प्लेटफॉर्म से एक्चुअली सोलह नंबर प्लेटफॉर्म से देश का, मतलब देश का नहीं, वेस्ट बंगाल का पहला हावड़ा स्टेशन का पहला जो ट्रेन चला था हावड़ा से लेके बाली, चंदननगर, श्रीरामपुर और हुगली तक का, जो कि टोटल चौबीस किलोमीटर का जो सेक्शन था और टोटल इक्यानवे मिनट का ये सफ़र था। अभी जो फिलहाल आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये है देश के नहीं एशिया का सबसे डीपेस्ट मेट्रो, जिसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे आ चुका है। ये स्टेशन भी जो है मेट्रो स्टेशन, ये हावड़ा स्टेशन के बीचों बीच है। और इस साइड पे आप लोग देख सकते हैं एक से पंद्रह तक का प्लेटफॉर्म्स है और इस साइड में है दोस्तों सत्रह से लेके तेईस तक का। और अभी हम आप लोगों को दिखाने वाले प्लेटफॉर्म का हिस्सा, जो कि और ज़्यादा मैं कोशिश करूँगा पूरा का पूरा हावड़ा स्टेशन जितना है सभी को दिखाने और बहुत सारा जो इन्फॉर्मेशन है आप लोगों को बताना। तो दोस्तों ये हम लोग आ चुके हैं प्लेटफॉर्म नंबर सेवन पे, और साइड में जो राइट साइड में जो ट्रेन खड़ी है, मतलब लोकल ट्रेन, वो एट नंबर प्लेटफॉर्म है। तो कुछ इस तरह का आप लोगों को हर रोज़ का जो है मतलब बहुत ज़्यादा पैसेंजरों का आना जाना लगा रहता है हावड़ा स्टेशनों में। और टोटल लगभग लगभग दोस्तों डेली हम कह सकते हैं कि लगभग पचास से साठ मेल एक्सप्रेस, राजधानी उस पर इंक्लूडिंग है, शताब्दी और वंदे भारत ट्रेन, सभी लगभग लगभग सिक्सटी से प्लस एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ से गुजरता है। मतलब गुजरता तो नहीं है एक्चुअली, ये टर्मिनल है, इस जगह से ट्रेन आ सकता है और जा सकता है, मतलब इधर से गुजर नहीं सकता है, यहीं पर आके स्टेशन खत्म हो जाता है। हावड़ा के स्टेशन ऐसा है।
और ये अभी आप लोग देखेंगे, ये दोस्तों हावड़ा स्टेशन का बाहर जाने का जो है रास्ता है, देख सकते हैं कि आगे बोर्ड भी लगा हुआ है। तो चलो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को किस तरह से है। और अगर लेफ्ट साइड में देखेंगे तो उधर एक ट्रैक है जो कि platform number one two three इधर पे होगा। अभी हम जा रहे हैं तो उधर जा बाद में दिखाएंगे। तो फिलहाल चलो चलते हैं और दिखाते हैं कि किधर पे जाके आप लोग एंट्री ले सकते हैं और एग्जिट ले सकते हैं हावड़ा स्टेशन में, जो कि दोस्तों जो कोलकाता से आता है उन लोगों का है। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि प्लेटफॉर्म नंबर वन पे वेब सेवन है और प्लेटफॉर्म नंबर टू पे एक लोक मेमू ट्रेन खड़ी है। तो इधर से कुछ ऐसा हालत है। और फिलहाल जो बोर्ड दिख रहा है आप लोगों को ब्लू कलर का, ब्लू कलर का जो बोर्ड है उधर से आप लोग एग्जिट ले सकते हैं स्टेशन से ईजिली। और जो मैं कह रहा था कि हावड़ा स्टेशन से रेगुलर लगभग लगभग साठ से लगभग साठ के आसपास जो है हर रोज़ एक्सप्रेस ट्रेन गुजरता है। और सबसे बड़ी बात है कि ढाई सौ से ज़्यादा दोस्तों मेमू ट्रेन, तो बहुत ही ज़्यादा ट्रेनों का आना जाना रहता है हावड़ा स्टेशन से। तो ये कुछ है, अभी इधर से आप लोग एग्जिट ले सकते हैं अंडर पास होके। और इधर पे बहुत ही बड़ा एक बोर्ड भी लगा हुआ है जिस पे बहुत ज़्यादा ट्रेनों का जो डिटेल्स है वो भी लगा हुआ है। तो और एक मैं जो बात कहना चाहता हूँ कि हावड़ा स्टेशन का कुछ हिस्ट्री के बारे में, जो कि है दोस्तों, एक हावड़ा स्टेशन ना जब बना था एटीन फिफ्टीन फोर में, इससे पहले जो है इस जगह में एक गिरजा और एक अनाथ आश्रम हुआ करता था, जिसको तोड़ के इस जगह पे जो है हावड़ा स्टेशन को बनाया गया है। जो कि दोस्तों ईस्ट इंडियन कंपनी, जो कि पहले अंग्रेज लोग इंडिया में रहते थे, उन लोगों के द्वारा ये स्टेशन को बनाया गया था, जो कि तब की दिनों की लागत आया था two point five lakh rupees ये हावड़ा स्टेशन को बनाने के लिए। और इस जगह पे जो है बहुत ही ज़्यादा है स्टेशन का और आना जाना रहता ही है लोग लोगों का।
और ये
फिलहाल ये आप लोग अभी देख रहे हैं जो टिकट काउंटर है हावड़ा स्टेशन में, बहुत सारे टिकट काउंटर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे एक साथ साथ, बहुत सारा है, बीस पच्चीस टिकट काउंटर है। और सबसे बड़ी बात है कि दोस्तों इस हावड़ा स्टेशन के अंदर जो कि सिक्सटीन नंबर का जो प्लेटफॉर्म था उससे वो दोस्तों अभी फ़िलहाल यूज़ नहीं किया जाता है, लेकिन जो सेवनटीन नंबर का ट्रैक है दोस्तों वो पहला ट्रैक था हावड़ा स्टेशन का, जिस जगह से दोस्तों पहली दफ़ा हावड़ा से लेके हुगली तक का जो ट्रेन था वो चला था पहले। और फर्स्ट ट्रेन की जो फर्स्ट स्टेशन था वो बाली था, उसके बाद चंदन नगर, उसके बाद श्रीरामपुर। टोटल इक्यानवे मिनट का जो जर्नी था वो था और टोटल चौबीस किलोमीटर का जो जर्नी था वो था। और ये अभी आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह था टिकट काउंटर्स। तो टिकट काउंटर भी दिखा दिए आप लोगों को, तो टिकट काउंटर यहाँ से आप लोग टिकट काट सकते हैं। और इसके बाद जो है दोस्तों एक्चुअली जो सिक्सटी नंबर का प्लेटफॉर्म है उसको जीरो माइल कहा जाता है। एक्चुअली ये जो है जो स्टेशन है ना, ये दो दफ़ा तीन दफ़ा लगभग लगभग बनाया गया था। एक बार स्टार्ट के दिनों में जब ढाई लाख रुपये खर्चा हुआ था। एक्चुअली नाइनटीन नाइन्टी टू में दोस्तों इस पर फिर से उसको न्यू कॉम्प्लेक्स बनाया गया, तब तक हो चुका था इस पर टोटल फिफ्टीन ट्रैक्स। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों नाइनटीन प्लेटफॉर्म दो हज़ार नौ तक बन चुका था। और उसके बाद जो है दोस्तों चार स्टेशन दिन अभी तक टोटल ट्वेंटी थ्री प्लेटफॉर्म बन चुका है अभी तक पूरा का पूरा हावड़ा स्टेशन में। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों अभी जो आप लोग हावड़ा स्टेशन का व्यू देखते हो, जो कि डिज़ाइन देखते हो, ये दोस्तों उन्नीस सौ एक में डिज़ाइन किया गया था, वो भी दोस्तों अंग्रेज़ों के द्वारा, जो कि दोस्तों नाइनटीन हंड्रेड फाइव में जो है आम पैसेंजर के लिए ओपन कर दिया गया था। तो बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों, कब का डिज़ाइन, कब का इंजीनियरिंग जो है अभी तक चल रहा है। और फिलहाल आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ये प्लेटफॉर्म नंबर कितना है। प्लेटफॉर्म नंबर दोस्तों सात आठ पे दोस्तों आ ही चुके हैं। तो इसी तरह से दोस्तों ये बहुत सारा है। फिलहाल अभी ट्रेन भी खड़ी रहती है इस जगह में, बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है इस एक स्टेशन में, क्योंकि बहुत ही ह्यूज है। क्योंकि दोस्तों ये लगभग लगभग रोज़ाना दो से चार लाख जो पैसेंजर है वो बोर्ड अनबोर्ड किया जाता है हावड़ा स्टेशन से। हावड़ा स्टेशन से रिलेटेड और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो कि है दोस्तों, जब शुरू के दिन में हावड़ा स्टेशन बना था तब हावड़ा स्टेशन में टिकट नहीं मिलता था। उसका कहानी मैं थोड़ा देर बाद बताता हूँ क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो फिलहाल आप लोग देख सकते हो कि दोस्तों प्लेटफॉर्म नंबर आठ और नौ के बीच ना रास्ता हुआ करता है। देखो देखो रास्ता है बीच में, जिस जगह से आप लोग कार पार्क कर सकते हो, कार से आ सकते हो, अनबोर्ड बोर्ड कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। इसका बहुत ही बढ़िया कहानी, इसका भी मैं थोड़ा बाद में बताता हूँ। लेकिन फिलहाल आप लोग सुनो कि जब हावड़ा स्टेशन बना था तब दोस्तों ये देखो हुगली रिवर है, हुगली रिवर के इस साइड पे हावड़ा का जो स्टेशन है ये था, लेकिन जो टिकट काउंटर था ना हुगली रिवर का उस साइड में था, जिस जगह में दोस्तों डायरेक्टली टिकट काटने के बाद जो है टिकट काटने के बाद आप लोग लॉन्च का यूज़ कर सकते हो। उसी टिकट पे लॉन्च का टिकट भी इंक्लूडिंग रहता था और उसी टिकट पे ट्रेन का टिकट भी। तो डायरेक्ट लॉन्च का टिकट काटने के साथ साथ ट्रेन का टिकट भी काट जाता था और डायरेक्ट हावड़ा लॉन्च के आने के बाद हावड़ा के इस साइड पे आप लोग ट्रेन को बोर्ड अनबोर्ड कर सकते थे पहले के दिनों में। तो फिर बाद में जाके जो है इसको सिस्टम को चेंज किया कर दिया गया और हावड़ा के स्टेशन को डेवलप कर दिया गया और बड़ा बनाया गया। तो इसी तरह से जो है फिलहाल के दिनों में ये होता है। और आप लोगों ने जो रास्ता देखा दोस्तों प्लेटफॉर्म नंबर आठ और नौ के बीच, इसका कहानी मैं थोड़ा देर बाद बताता हूँ, क्योंकि हावड़ा स्टेशन के बीच दो बार दो बार शायद जो है बीच से रास्ता गुजरता है। तो वो भाई जगह आने दो, मैं फिर आप लोगों को बताता हूँ कि बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है। वो भी दोस्तों बहुत पुराना जो है अंग्रेज जो लोग जब रहते थे उन लोगों की राजशाही बातों से बात है, क्योंकि उन लोगों का दोस्तों सभी फैसिलिटी का ज़रूरत होता था, तो जो मर्जी वो करता था। इसी के चक्कर में दोस्तों स्टेशन के बीच में रास्ता भी बनाया गया है, क्योंकि उससे रिलेटेड भी बहुत ही बड़ी एक कहानी है। और ये आप लोग देख सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर ट्वेल्व में आ चुके हैं और वेब सेवन के साथ एक एक्सप्रेस ट्रेन भी खड़ी है। तो कुछ इसी तरह से जो है आप लोगों को हावड़ा स्टेशन का जो व्यू है वो बहुत ही ह्यूज दिखने वाला है, बहुत ही ह्यूज, जो कि मतलब अनबिलीवेबल है। जैसे कि आप लोगों ने छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल मुंबई वाला जो स्टेशन है वो देखा ही होगा, वो भी दोस्तों बहुत ही ह्यूज है, एक ओल्डेस्ट स्टेशनों में से एक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं किस तरह से है। तो अभी हम लोग चल रहे हैं कि ये आप लोग देख सकते हैं किस तरह से दोस्तों ट्रैक इस जगह पे ख़त्म हो जाता है हावड़ा स्टेशन में। ये आप लोग शायद नोटिस कर रहे होंगे वीडियो में, क्योंकि हावड़ा स्टेशन एक टर्मिनल है जिस जगह में ट्रेन आके ख़त्म हो जाता है, फिर इधर से पीछे जाना पड़ता है, आगे नहीं जा सकता है। और ये आप लोग देख सकते हैं हावड़ा मेट्रो, जो कि पहली दफ़ा अंडर सी के अंदर है, मतलब कह सकते हैं कि नदी के नीचे से पहली दफ़ा इंडिया में कोई मेट्रो बनाया गया है, जो कि मिट्टी का नीचे भी नहीं, हुगली नीचे, हुगली रिवर का नीचे थर्टी मीटर नीचे है, जो कि बहुत एक ह्यूज हो जाता है, जो कि एशिया का सबसे मतलब यूनिक है और जो कि पहली दफ़ा बनाया गया। और ये आप लोग देख सकते हैं हावड़ा स्टेशन के अंदर construction का काम, जो कि ये नॉर्मल सी बात है। ये शायद जितना मुझे याद है ये फिफ्टीन नंबर का प्लेटफॉर्म है। फिफ्टीन नंबर के प्लेटफॉर्म में फ़िलहाल तो रीवर्क का construction किया कर दिया जा रहा है। और ये आप लोग देख सकते हैं कि आ, किस तरह से अलग अलग प्लेटफॉर्म का डिज़ाइंस है। और फिलहाल के दिनों में फिफ्टीन नंबर का जो प्लेटफॉर्म है वो construction मोड पे है। और इस साइड से पीछे से अगर आप लोग देखेंगे कि कितना सुंदर जो है जो बुलेट ट्रेन का नहीं सॉरी मेट्रो का जो है वो स्टेशन बनाया गया है। मेट्रो का बहुत सारा सेक्शंस है इस इस साइड पे। एक्चुअली जो है प्लेटफॉर्म नंबर वन से पंद्रह तक जो है एक्चुअली सोलह सत्रह तक है। उसके बाद जो है ये जो मेट्रो स्टेशन बनाया गया और उसके बाद है दोस्तों सत्रह से लेके तेईस तक का जो प्लेटफॉर्म है, मतलब हावड़ा स्टेशन बहुत ही बड़ा है और उसके बीच में ये हावड़ा मेट्रो घुस गया है, जो कि इंडिया का एक प्राइड है। एक्चुअली कोलकाता और ये एक्चुअली हावड़ा में ही जो है इंडिया का पहला मेट्रो ट्रेन दौड़ा था और इंडिया का पहला जो अंडर वाटर मेट्रो है वो भी दौड़ा है। तो ये आप लोग बिल्डिंग देख सकते हो दोस्तों, इतना पुराना, इतना भला डिज़ाइन है, इतना पहले का है, मतलब कुछ अनबिलीवेबल है। और ये आप लोग एंट्री ले सकते हैं हावड़ा मेट्रो के अंदर। हावड़ा मेट्रो का वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे आ चुका है, अगर आप लोग देखना चाहते हो मेरे चैनल पे विजिट करके जाके देख सकते हो। उस पर भी बहुत अच्छा खासा व्यू नहीं आया, आप लोग जाके वीडियो देख सकते हैं और चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं चाहूँगा इन फ्यूचर और भी ज़्यादा जो वीडियोज़ है वो लाने के लिए आप लोगों के लिए, आ, लेकिन आप लोगों को सपोर्ट भी ज़रूरत है। तो आप लोग सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छा लगा लाइक करो, शेयर करो बहुत ज़्यादा और कमेंट भी करो। और इस तरह से आप लोग देख सकते हो बहुत ही फ्यूचरिस्टिक जो है स्टेशन मेट्रो के अंदर, हावड़ा स्टेशन के अंदर मेट्रो स्टेशन, मतलब कुछ अनबिलीवेबल चीज़ ही है। तो चलो और हावड़ा स्टेशन के बारे में और कुछ चीज़ें भी बताते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग ये देखो कि इस हावड़ा स्टेशन से दोस्तों बहुत ज़्यादा लॉजिस्टिक का भी जो आना जाना रहता है। तो मतलब हावड़ा स्टेशन आप लोग आओगे, पैसेंजर नहीं मिलेगा ना आप लोगों को, ये बस्ता, ये लॉजिस्टिक्स, ये बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और हावड़ा स्टेशन से देखा आप लोगों ने प्लेटफॉर्म नंबर जो पंद्रह था उससे हम इधर आ चुके हैं और इधर से ही आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं जो कि प्लेटफॉर्म नंबर सेवनटीन से तेईस तक है, जो कि एक्चुअली साउथ को कनेक्ट करता है हावड़ा से। उस ट्रैक से ज़्यादातर साउथ के ओर जो ट्रेन है वो ज़्यादातर ही जाता है एक्चुअली। तो इधर इधर से जिस साइड से हम आ रहे हैं उधर से आप लोग स्टेशन को कनेक्ट कर सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर तेईस से सत्रह तक का जो सेक्शन है। और एक्चुअली आप लोग बाहर से भी जा सकते हैं, जो कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में दिखाया था जिस सेक्शन को, इधर मत जाना दोस्तों, इधर में लॉजिस्टिक का काम है, मतलब अधिकारियों का ऐसे ऐसे रूम है। तो इधर से आप लोग स्टेशन के भीतर भीतर से अगर आप लोग आना चाहते हो तो मैं जिधर से आया हूँ इस इस वीडियो को फॉलो करके अगर आप लोग आओगे तो प्लेटफॉर्म नंबर सत्रह से तेईस तक को आप लोग कनेक्ट कर सकते हो इजीली। एक्चुअली किसी को भी अगर कोई भी देख रहा है जो कि साउथ की ओर जाना चाहता है, चेन्नई वेलोर ये सब, तो आप लोग इस साइड को आ सकते हैं जिधर मैं जा रहा हूँ। तो कुछ इसी तरह से जो है आप लोग इजीली कनेक्ट कर सकते हो। और चलो बताते हैं हावड़ा स्टेशन के बारे में और कुछ डिटेल्स। नाइनटीन फिफ्टी सेवन में ईस्ट रेलवे का फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन भी हावड़ा से ही चला था दोस्तों। और देश का पहला राजधानी एक्सप्रेस जो कि दिल्ली से हावड़ा तक का सफ़र तय किया था वो भी नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, वो भी दोस्तों हावड़ा को ही कनेक्ट किया था। एक्चुअली हावड़ा स्टेशन देश का one of the biggest pride है। तो कह सकते हैं कि हावड़ा स्टेशन से जो है कि बहुत ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो स्टार्ट हुआ था इंडियन रेलवेज़ के लिए। तो और ये आ चुके हैं दोस्तों हम लोग प्लेटफॉर्म नंबर सेवनटीन के ओर। तो सेवनटीन के ओर अगर आप लोग देखेंगे दोस्तों सेम ही सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। इस तरफ भी टर्मिनल ही है, इस तरफ भी ट्रेन आगे नहीं जा सकता है, मतलब सेम ही सिचुएशन है। लेकिन हाँ, प्लेटफॉर्म नंबर वन से फिफ्टीन और सेवनटीन से तेईस तक का जो सफ़र है वो थोड़ा आप लोगों को तय करना पड़ेगा, आप लोगों को कनेक्टेड नहीं मिलेगा। तो आप लोग देख ही सकते हैं इधर भी दोस्तों बहुत सारे लॉजिस्टिक है, क्योंकि ट्रेन का जो दोस्तों लॉजिस्टिक वाला डिब्बा है, कोच है, वो इधर पे ही आता है और इसलिए जो है ट्रेन का जो लॉजिस्टिक्स है इधर पे आता है। दोस्तों दिल थाम के बैठो क्योंकि एट नंबर और नाइन नंबर का प्लेटफॉर्म के बीच का जो रास्ता है उसके बारे में जो जो कहानी है बहुत ही मस्त है, वो वेट करो, वो फिर से आएगा दोस्तों। ये जो शायद प्लेटफॉर्म नंबर इक्कीस और बाईस के बीच में फिर से वो जो रोड है वो आएगा स्टेशन के बीचों बीच में, जिसके बारे में बताएंगे वीडियो में आगे, तो वेट करो, वो कहानी बहुत ही ज़बरदस्त है। और ये एक्चुअली देख सकते हो कि कोई साउथ साउदर्न साइड का कोई ट्रेन है जो कि अभी खड़ी है। और ये आप लोग देख सकते हैं स्टेशन का जो लास्ट का हिस्सा है किस तरह का है, ख़त्म हो जाता है एकदम डायरेक्टली, और एकदम रोड रोड वोड कुछ नहीं है, एकदम मतलब ख़त्म ही हो जाता है, इसके आगे ट्रेन जा ही नहीं सकता। कभी एक्सीडेंट भी करेगा तो कुछ होगा नहीं, ट्रेन को ही होगा जो होगा, हालांकि कोई बात नहीं। हालांकि अभी जो अभी के दिन में जो है ट्रेन के एक्सीडेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और ये आप लोग रश देख सकते हो दोस्तों, सब बराबर टाइम दोस्तों हावड़ा स्टेशन में जो है बहुत ही ज़्यादा रश रहता है। तो इसी के चक्कर में हम लोग आ चुके प्लेटफॉर्म नंबर उन्नीस तक, और सत्रह था उधर पे और अठारह था और ये था उन्नीस। और अभी चलते हैं दोस्तों बीस का जो प्लेटफॉर्म है, बीस और इक्कीस साथ में है और इक्कीस और बाईस के बीच में फिर और रास्ता है। तो एक्चुअली जो कहानी है वो रास्ता के मतलब एक्चुअली स्टेशन के बीच में रास्ता होने का, जो अंग्रेज लोग था, पता है आप लोगों को कितना नवाबी था, तो उसी के चक्कर में जो तब का दिन में अंग्रेज लोगों का टाइम में जो है ठंडी के दिन में जैसे कि नवंबर दिसंबर में उन लोगों का जो राजधानी हुआ करता था वो कोलकाता हुआ करता था। और जब गर्मी के दिन में एक्चुअली कह सकते हैं अप्रैल में, जून में, जून के टाइम में वो दोस्तों जो कैपिटल था वो शिमला था। लेकिन शिमला से हावड़ा आने जाने में दोस्तों जो लगेज का भारी रहेगा ना, तो लगेज आने जाने का तो मतलब कौन उठाएगा, तो इसीलिए दोस्तों डायरेक्ट मतलब गाड़ी स्टेशन के अंदर घुसाने के लिए दोस्तों रास्ता बना दिया गया। मतलब नवाबी सोच रहे हो, नवाबी इतनी है कि स्टेशन के अंदर में जो है डायरेक्ट रोड बना दिया गया। तो इसी के चक्कर में दोस्तों तब से जो है अभी तक ये रास्ता बना गया है। और अभी भी दोस्तों आम पैसेंजर का यूज़ के लिए, मतलब अगर आप लोग कभी बाई कार आते हो या कार से आप लोगों को स्टेशन से बाहर जाना है तो आप लोग कार को इस जगह में पार्क कर सकते हो, बाइक भी पार्क कर सकते हो, उसके अलग अलग चार्जेस लगते हैं, वो बात अलग बात है। और ये है दोस्तों मतलब स्टेशन का लगभग लगभग एक साइड का अंत तक आ चुके हैं, प्लेटफॉर्म नंबर बाईस तेईस तक। और इस साइड से आप लोग और एक दफ़ा जो है स्टेशन से बाहर जाने के लिए रास्ता मिल जाएगा आप लोगों को। मतलब हावड़ा स्टेशन के अंदर एग्जिट और एंट्री करने के लिए आप लोगों को बहुत जगह मिलेगा, बहुत रास्ता मिलेगा, बहुत सारा गेट मिलेगा। तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, टेंशन लेने का कब ज़रूरत है पता है? ट्रेन ढूंढने के लिए अगर आप लोगों को ज़्यादा पता नहीं है तो कोई बात नहीं। इसी तरह से जो हावड़ा स्टेशन का जो आप लोगों को बहुत सारे हम लोगों ने कहानी बताया, हमने जितना कहानियाँ बताया तो ये सभी सच है, ऐसे कोई मतलब बनाया हुआ नहीं है। ये जो हावड़ा स्टेशन है देश के धरोहर है। और हावड़ा स्टेशन को मैं चाहता हूँ कि जैसे कि इन नेक्स्ट फाइव इयर्स में REDEVELOPMENT का काम हो बहुत ही ज़्यादा। एक्चुअली मुझे पता नहीं कितना ज़्यादा REDEVELOPMENT का काम होगा और नहीं होगा, लेकिन कुछ इस तरह का हावड़ा स्टेशन का जो सीन सीनरी था वो मैंने आप लोगों को दिखाया। और इधर से आप लोग एग्जिट ले सकते हो। और स्टेशन के अंदर दोस्तों बहुत सारे लॉन्च का भी, मतलब लॉन्च मतलब लॉज का, जैसे कि आप लोग बैठ के बैठ के आराम कर सकते हो, वो पेड पेड रहता है एक्चुअली। और उसके अंदर आप लोग खाना भी खा सकते हो। आप लोगों ने जैसे कि देखा अभी मैंने गुजरा उधर से और इधर से मैंने स्टेशन से एग्जिट ले लिया। और ये आप लोग देख सकते हो बहुत ही भारी भरकम और बहुत ही ब्यूटीफुल हावड़ा स्टेशन का बाहर का व्यू। तो किस तरह का दोस्तों वीडियो लगा जरूर आप लोग कमेंट करके बताना, और वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करना, शेयर करना। और अगर हमसे कोई गलती हो गया तो कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। और आप लोग कहाँ से ये वीडियो देख रहे हो कमेंट करके जरूर बताओ, और वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताओ। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो बहुत करके, तभी जाके मेरा चैनल ग्रो होगा। क्योंकि आप लोगों का लाइक सब्सक्राइब के वजह से ही मेरा चैनल ग्रो होगा, अगर आप लोग नहीं करेंगे तो कैसे होगा भाई। और ये देखो आप लोग बिल्डिंग किस तरह से बहुत ही ब्यूटीफुल, और ये हावड़ा ब्रिज के साथ जो व्यू है बहुत ही नज़ारा, बहुत ही अच्छा खासा व्यू हो गया। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, गुड बाय। लेकिन इस वीडियो अगर अच्छा लगा लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, गुड बाय दोस्तों। और हाँ दोस्तों, इंडिया का पहला अंडर वाटर मेट्रो का वीडियो देखना मत भूलना, मेरे चैनल में ऑलरेडी लिस्टेड है, तो जाके देख सकते हो। Good bye.
और एक सरप्राइज है आप लोगों के लिए, हावड़ा रेलवे स्टेशन के बगल में ही जो है हावड़ा रेल म्यूजियम है, उसका भी वीडियो जल्दी आने वाला है, तो सब्सक्राइब।